हेलो गाइस, कैसे हैं आप दोस्तों? दोस्तों आज हम बात करेंगे Dunki movie. जी हाँ दोस्तों, दो खुशखबरी निकल के सामने आ रही हैं। तो क्या है ये खुशखबरी, क्या है ये न्यूज़, इसी पे बात करने वाले हैं। और टोटल बॉक्स ऑफिस Dunki का कितना हो गया है, तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो। तो दोस्तों पहले बात करें हम, जी हाँ दोस्तों, Shah rukh khan को Award मिला है, यानी कि Award मिला है आज, तो वो भी किसकी तरफ से? तो दोस्तों एक चैनल है सी एन एन एटीन, वहाँ पे उनको बुलाया गया और भाई साहब क्या ज़बरदस्त तरीके से उनका नाम लिया गया और क्या उनको Award दिया गया। भाई ये जो Award मिला है उनको, भाई जब मैं ये लाइव देखा था मैंने, तो भाई बहुत मज़ा आया। उनका जो कॉन्फिडेंस था भाई बंदे का, Shah rukh khan का, इतना ज़बरदस्त था कि भाई ऐसा नहीं लगता यार बंदे के अंदर कुछ ऐसा आया हो, बुढ़ापा हो, कुछ भी हो, एकदम कॉन्फिडेंस लेवल हाई था। उस, उस ये मैंने Award देखा, ये भाई एकदम से ज़बरदस्त लग रहे थे। और क्या रिप्लाई और क्या सेंस ह्यूमर है उनका भाई, काबिल तारीफ़। तो दूसरी बात ये है कि Dunki का जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है भाई 19 दिनों तक वो हो चुका है चार सौ सैंतालीस करोड़ सत्तर लाख, ठीक है, वो भी 19 दिन का। और 20वें दिन का कलेक्शन जो मेकर्स ने दिया नहीं अभी तक। तो दोस्तों एस्टिमेट जो निकल के सामने आ रहा है बॉक्स ऑफिस इंडिया की तरफ से, वो लगभग इसने वर्ल्ड वाइड कमाए हैं 20वें दिन लगभग 2 करोड़ 60 लाख। तो इसके साथ जो कह सकते हैं 20 दिन के अंदर इसने, जी हाँ दोस्तों, साढ़े चार सौ करोड़, फोर फिफ्टी करोड़ वर्ल्ड वाइड इसने कमा लिए हैं 20 दिन के अंदर। जी हाँ दोस्तों, 20 दिन के अंदर इसने साढ़े चार सौ करोड़ का वर्ल्ड वाइड कर लिया है। और ये जो रिपोर्ट है भाई, मेकर्स ने अभी तक पोस्टर में नहीं दी है, वो हमारा एस्टिमेट है, इतना हो चुका है, ठीक है। तो आज है डे 21, कितना कमाने वाली है। लोग कुछ बोल रहे थे कि आज ये मूवी कहीं ना कहीं, अ, 90 लाख 1 करोड़ नहीं पहुंचेगी, मगर जो अर्ली एस्टिमेट निकल के सामने आ रहा है भाई, शौक हो जाएंगे आप जान के। जी हाँ दोस्तों, आज भी ये मूवी डे 21 में 1 करोड़ 30 लाख कमाने जा रही है। और इसका जो वर्ल्ड वाइड होगा वो लगभग 200, यानी कि सॉरी 2.75, मतलब आप ये सोचो 2 करोड़ 75 लाख डे 21 में कमा रही है, यानी कि आज कमा रही है मूवी। तो दोस्तों हम ये न्यूज़, ये जो, ये तो बात हो गई हमारी। अब असली बात ये है कि Dunki movie, जी हाँ दोस्तों, Dunki movie ऑस्कर के लिए तैयार हो गई है, यानी कि वो ऑस्कर में जा रही है। ये जो मूवी है ऑस्कर में गवर्नमेंट की तरफ से नहीं जा रही, यानी कि आप सोचे कि गवर्नमेंट भेज रही है इसको, नहीं, ये इंडिविजुअल जा रही है, यानी कि अपने दम पर प्रोड्यूसर लेके जाएंगे इस मूवी को। जो भी खर्चा होगा सब रेड चिल्ली जो प्रोड्यूसर हैं सब वो ही करने वाले हैं। तो ऐसे ये मूवी ऑस्कर के लिए जाने वाली है और ये कंफर्म न्यूज़ है कि ये मूवी ऑस्कर में जा रही है। जी हाँ दोस्तों, मुझे ये न्यूज़ मॉर्निंग में मिल गई थी, मगर मैंने सोचा कि यार पहले कंफर्म हो कि हाँ ये सच है या नहीं है। और आपको पता है मेरा वीडियो भी टेन थर्टी लगभग रात को दस साढ़े दस बजे आता है। तो दोस्तों मैंने ये सोचा कि आपको तो ये न्यूज़ बताना चाहिए क्योंकि Dunki movie अब जा रही है ऑस्कर में। तो भाई ये तो बहुत काबिल तारीफ़ का काम किया है प्रोड्यूसर ने कि भेजनी चाहिए, क्योंकि भाई इंडिविजुअल भेजते हैं तो पता क्या होता है कि जो खर्चा होता है मूवी का, जिसको दिखाना है, जो ज्यूरी होते हैं उनको मूवी दिखानी होती है, तो उसमें वही खर्चा बहुत आता है। तो इन्होंने क्या काम किया है, वो अब अपने दम पर भेज रहे हैं मूवी, जो भी खर्चा होगा प्रोड्यूसर की जेब से जाएगा और यहाँ पे गवर्नमेंट नहीं भेज रही है, यहाँ पे सिर्फ अपने जो रेड चिल्ली एंटरटेनमेंट और जो भी इसके प्रोड्यूसर हैं राजकुमार हिरानी, सब अपने दम पर जो भी है पैसा लगाने वाले हैं। तो मुझे लग रहा है ये भाई मूवी कोई ना कोई तो अवार्ड लेके आने वाली है, ठीक है, कोई ना कोई अवार्ड तो लेके आएगी ऑस्कर का। तो ये भाई बहुत गर्व की बात है शाहरुख खान के फैंस के लिए कि Dunki movie भाई लगातार एक साल के अंदर तीसरी हिट और तीसरी मूवी ऑस्कर के लिए रवाना, ये बहुत बड़ी बात है। तो मैंने सोचा ये तो न्यूज़ आपको बतानी चाहिए। और आज उनका दिन भाई बहुत अच्छा है क्योंकि आज अवार्ड भी मिला उनको सी एन एटीन न्यूज़ की तरफ से, Indian of the years Shah rukh khan बने। तो मुझे भाई ये जो शो में लग रहे थे आज भाई कमाल का कॉन्फिडेंस और क्या साइंस जो बोलते हैं ना ह्यूमर, उनका बोलने का तरीका भाई माइंड ब्लोइंग है यार। तो बस यही था शाहरुख खान के लिए जो आज के लिए था न्यूज़। तो भाई अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, यहाँ पे शाहरुख खान और ऑल न्यू मूवी अपडेट आपको मिलते रहेंगे। ऐसा नहीं है कि मैं ऐसे ही आपको फेक बोलूँ, जो न्यूज़ होगी आपको बता दूंगा मैं, ठीक है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।